हिंदी है देश की राष्ट्रभाषा और हिंदी व्याकरण हिंदी भाषा के अध्ययन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। हिंदी भाषा को शुद्ध रूप में लिखने और बोलने संबंधी नियमों को जाने के लिए हिंदी व्याकरण अच्छे तरीके से समझना बहुत ज़रूरी होता है और यह वीडियो आपको हिंदी व्याकरण को समझाने में पूरी तरह से मदद करेगी। यहाँ हिंदी व्याकरण से संबंधित सभी टॉपिक को छोटे छोटे भागों में वर्गीकृत करके उदाहरण सहित समझाया गया है। भाषा, व्याकरण, वर्ण विचार, शब्द विचार, वाक्य विचार, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, काल, विशेषण, अव्यय, लिंग, उपसर्ग, संधि, कारक, प्रत्यय, समास, मुहावरा, वचन, विलोम शब्द, संख्याएँ, निबंध लेखन, अनेकार्थी शब्द, एकार्थक शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, पत्र लेखन, विराम चिन्ह, लोकोक्तियाँ, पल्लवन, छंद, रस इत्यादि। हमारे YouTube channel GK study को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य बोलकर, सुनकर, लिखकर व पढ़कर अपने मन के भावों या विचारों का आदान प्रदान करता है। दूसरे शब्दों में जिसके द्वारा हम अपने भावों को लिखित अथवा कथित रूप से दूसरों को समझा सके और दूसरों के भावों को समझ सके उसे भाषा कहते हैं। उदाहरण के लिए, तान्या जा रही हैं, ये मैं किसी को बता या कोई मुझे बता रहा है, यह भाषा है। व्याकरण वो विद्या है जिसके द्वारा हमें किसी भाषा का शुद्ध बोलना, लिखना एवं समझना आता है। उदाहरण के लिए, सीता पेड़ पर चढ़ता है। पहले वाक्य में यह अशुद्धि है कि सीता स्त्रीलिंग के साथ क्रिया का रूप चढ़ती होना चाहिए। वाक्य बनेगा, सीता पेड़ पर चढ़ती है। भाषा की उस छोटी ध्वनि इकाई को वर्ण कहते हैं जिसके टुकड़े नहीं किए सकते हैं, जैसे अ, ब, म, क, ल, प आदि। वर्णों के उस मेल को शब्द कहते हैं जिसका कुछ अर्थ होता है, जैसे नरेश, तान्या, भोजन, पानी, सर्रा आदि।
अनेक शब्दों को मिलाकर वाक्य बनता है। ये शब्द मिलकर किसी अर्थ का ज्ञान कराते हैं। उदाहरण के लिए, राजू सिनेमा देखता है। इनमें वाक्य व उसके अंग, पदबंध तथा विराम चिन्ह आदि पर विचार किया जाता है। संज्ञा उसको कहते हैं जिससे किसी विशेष वस्तु, भाव और जीव के नाम का बोध हो, उसे संज्ञा कहते हैं। दूसरे शब्दों में किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, गुण या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। सब नामों के बदले जो शब्द आते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम यानी सबके लिए नाम। इसका प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है। आइए देखें कैसे। तान्या पहली कक्षा में पढ़ती है। वो पढ़ाई में बहुत तेज है। उसके सभी मित्र उससे प्रसन्न रहते हैं। वो कभी भी स्वयं पर घमंड नहीं करती। वो अपने माता-पिता का आदर करती है। आपने देखा कि ऊपर लिखे अनुच्छेद में राधा के स्थान पर वो, उसके, उससे, स्वयं, अपने आदि शब्दों का प्रयोग हुआ है। अतः ये सभी शब्द सर्वनाम हैं। जिस शब्द के द्वारा किसी कार्य के करने या होने का बोध होता है उसे क्रिया कहते हैं। जैसे पढ़ना, खाना, पीना, जाना इत्यादि। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चले उन्हें क्रिया कहते हैं। तान्या खाना खा रही है। क्रिया के जिस रूप से कार्य करने या होने के समय का ज्ञान होता है उसे काल कहते हैं। उदाहरण, एक बच्चे खेल रहे हैं। मैडम पढ़ा रही हैं। दो बच्चे खेल रहे थे। मैडम पढ़ा रही थी। तीन बच्चे खेलेंगे। मैडम पढ़ाएंगी। समझे, पहले वाक्य में क्रिया वर्तमान समय में हो रही है। दूसरे वाक्य में क्रिया पहले ही समाप्त हो चुकी थी तथा तीसरे वाक्य की क्रिया आने वाले समय में होगी। इन वाक्यों की क्रियाओं से कार्य के होने का समय प्रकट हो रहा है।